हे गाइस वेलकम बैक टू माई शैनल आज हम बनाएंगे ककोरे और प्याज की बहुत ही टेस्टी सूखी सबजी यानि की ककोरे प्याज की भुजिया जिसे आप रोटी पराठे के साथ खाएं या दाल के साथ साइड डिस के रूप में बनाएं आपको बहुत पसंद आएगी तो चलिए शुरुआत करते हैं रसीपी की ककोरे प्याज की टेस्टी भुजिया बनाने के लिए हमने आपर लिये हैं ककोरे ककोरे को हमने अच्छे से धो लिया था इसके बाद हलका हलका छील लिया था और पतली पतली स्लाइसेच पर कट कर लिया है दो बड़े साइज की प ready लगभाद को भूल लेंगे 3-4 बारीक कटिवी हरी मेर्च ऊर बारीक कट Stewart लैसोन लकभाद 80 बारीक काट के डाला है हलका भूले इस वाद ओ이 करेंगे प्याज, और चुट्की भर्मेन इस प्याज भी डाली के लिए बहुत अची होती है अब हम प्याज को अच्छे से भूनना है, हलका सा भूनना है, बड़ शिर्फ हम इसे एक मिनट के लिए ही पहले भूनेंगे, यह देखें, जैसे हलकी सी प्याज भून जाएगी, ट्रांसलोशन्ट हो जाएगी प्याज, हम इसमें आइड कर देंगे ककोरे, और ककोरे को भी अ साथ ही अच्छे से भून लेंगे, इस तरह से अच्छे से मिक्स करते हुए, पहले से खुले में 2-3 मिर तक भून लीजिए, इसके बाद हम इसमें आधा छोटी चमच हल्दी पाउडर, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच कास्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, स्वात के अधन सानला नमक दालें और अच्छे से मिक्स करिंगे इस दे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंके, भूळे समय और ध्यान कर दो दियांĩ है दालेता है Il 쓰श्वार्म के दो दिच्छे अच्छे से मुक्स कर दिया है, अब हम इसे धग देंगे और फ्लीम को एकदम लो कर दें बीच में आपको इसे एक दो बार खोल के चला देना है ताकि ककोरे जो हैं वो नीचे से जले नहीं और सभी तरब से अच्छे से फ्राई हो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे लगबग 10 मिनट हो गए हैं और हमारे जो ककोरे और प्याज हैं वो अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं अब इसमें चोटा चमच आमचूर का पाउडर डालेंगे जो कि हमारी सबजी को अच्छी सी खटास देगा आप चाहें तो इसमें टमाटर भी काटके डाल सकते हैं बढ़ अगर इस तरीके से भूचिया बना रहे हैं तो आप आमचूर का पाउडर ही डाली पाउडर आदा चमच कुटी भी लाल मिर्च और डाल देंगे तीका आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा अड़िस्ट गर सकते हैं यह अच्छे से मिक्स करेंगे बाकि कोई भी मसालिस में नहीं जाएंगे बहुत ही कम मसालों में यह सबजी बनती है और यह सबजी जो है वह बहुत ही ज्य बून लीजिए जितने बढ़िया सबजी भूने की इसके टीस्ट है उतना ही अच्छा उभर कियाएगा यह लीजिए फ्रेंज हमारी बहुत ही रेष्टी ककोरे ब्याज की टेस्टी भुजिया बनके तैयार है इसे आप गर्मा करम पूरी पराठी रोटी के साथ खाए या दाल के साथ साइड डिस्क की रूप में बहुत टेस्टी रखती है रेष्टी पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर कीजेगा फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ